नमस्कार दोस्तों, मैं अनीता चौहान अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ सेव की बर्फ़ी। वो खाने वाला एप्पल नहीं, ये वाला, ये वाले सेव जो नमकीन में आते हैं, इनकी बर्फ़ी बनाऊंगी। इसको बनाने के लिए चाहिए ये सेव, और ये मैंने मावा लिया है, ये पिस्ता है, ये क्रश किए हुए बादाम है, ये काजू है, ये नारियल का क्रश किया हुआ चूरा है, और ये हमें चीनी चाहिए होगी। तो शुरू करते हैं। पहले मैं इसमें चीनी डालूंगी, ये इतना ही पानी डालूंगी, और अब हम इसको चाशनी बनने देंगे। दोस्तों चाशनी बन रही है, मैं इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करूंगी। दूध डालने से क्या होता है, चीनी में चाशनी में जो भी गंदगी होती है वो ऊपर आ जाती है, इसलिए मैं दूध डालूंगी। देखिए हमारी चाशनी की सारी गंदगी ऊपर आ गई है। अब हम इसको निकालेंगे। ये देखिए, देखिए कितनी गंदगी बाहर आई है। चाशनी साफ कर ली है और अब हम इसमें सेव डालेंगे। सेव डाल के पकाएंगे, इनको पकने देंगे। पक गए हैं। अब इसमें हम मावा डालेंगे। ये मावा डाल के पकने देंगे। अब मिक्स होने देंगे इसको। देखिए हम इसको चलाते रहेंगे जब तक कि ये कढ़ाई से छोड़ ना दे, ये गाढ़ी ना हो जाए। हम इसमें खोया मेल्ट करते रहेंगे, ऐसे ऐसे चलाते रहेंगे।
देखिए थोड़ा मैं इसमें खाने वाला कलर ऐड करूँगी। इसे चलाते रहेंगे जब तक कि ये गाढ़ी ना हो जाए। देसी घी ऐड करूँगी इसमें मैं। और ये देखिए कढ़ाई छोड़ती जा रही है अपना, ये गाढ़ा होता जा रहा है हमारी बर्फी का पेस्ट। देखो अब ये तैयार हो गई है। अब हम इसमें बादाम डालेंगे, पिस्ता डालेंगे, काजू डालेंगे। ये हमारी बर्फी तैयार हो गई है। अब हम इसको ट्रे में डालेंगे। ये मैंने इसमें घी लगा लिया ट्रे में। अब हम इसको ट्रे में डालेंगे। फ्रेंड्स, मैंने इसमें ट्रे में डाल दिया है और अब इसको मैं चार घंटे के लिए फ्रिज में जमने दूंगी। ये जो मैंने नारियल का चूरा लिया था ये थोड़ा सा मैं ऊपर से डालूंगी। अब हम इसको चार घंटे के लिए फ्रिज में जमने के लिए रख देंगे। देखिए दोस्तों, हमारी बर्फी सेट हो गई है, फ्रिज में रखी थी हमने। अब हम इसके पीस काटेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारी बर्फी तैयार हो गई है। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ये एक सिंधी रेसिपी है।